चलो अभी मैं कल बताता हूं जैसे मैंने कल एक रूज बताया था वाइज इकल टू कॉंस्टेंट तो मैंने का था इसका डिफ्रेंशेशन जीरो इसका डिफ्रेंशेशन जीरो एक मैंने लिए था य इकल टू एकस की पावर एन इसका डिफ्रेंशेशन एन एकस की पावर एन minus 1 एक मैंने लिखा था है y is equal to constant into x की power n इसका differentiation dy by dx constant into n x की n minus 1 एक मैंने लिखा था है y is equal to log x कि और इसका differentiation कि 1 by x यह रूल्स मैंने कल बता दें कोई बच्चा कर नया हो तो वैसे दो पूरा लेक्चर देखना चाहिए फिर भी मैंने मोटा मोटा बता दिया है कोई बच्चा कर नया है तो भाई तो नए बच्चे के लिए बता रहा हूं और बाकी भी इनको याद रख सब्सक्राइब करने मैक्सिम यह तीन रूल यूज होते हैं यहां तक है नाइन्टी प्रसेंट के आज पा सबका डिफरेंस काम इसे चल जाता है अगर आप यह तीन रूल्स को ची तरह याद रखते हैं टाइम पर अप्लाई कर पाते हैं तो उसके बाद मुझे यह बताना ह है अब आपको कि इसके बाद के जो रूल से वो क्या है और उनको अप्लाई कैसे करना है वो देखो तो चार तो यह रूल थे यह उमीद करता हूं नए बच्चों के लिए बता रहा हूं भाई यह रूल्स मैंने कल डिस्कस किये थे आज मैंने देखा 10-15 नए बच्चे तो उनको लिए बता रहा हूं भी डिफरेंशेशन का लेक्चर कल वड़ा आप देख लेना तब आपको आज की चीज़ें समझ में आएंगी हो सकता जो नया बच्चा है आज चीज़ें कम समझ में लेकिन अगर पूरी तरह समझना थो कल का लेक्चर एक बार रिवाइज कर चीज़ें पाइब बात हैं कि टाइम टू टाइम सब चीजें आपको दीरे दीरे पता चल जाएंगी क्या है अभी तो यह रूल से इन पर इनको अप्लाई करना सिखो कि मैंने कल भी बच्चों को बता था कि यह फॉर्थ रूल है को और एक्जांपल नहीं मैं कि वल इसका वारियेबल चेंज कर सकता हूं जैसे मानले मैं लिख दूँ वाइज इकल टू लोग टी तो फिर मुझे लिखना पढ़ेगा डी वाइब डी टी एक बच्चा पूश रह लोग की फॉर्म में आजए तो उसका वन भाइए एक्स वन भाइटी वन भाइवी जो भी आपका वरियेबल उसके कोडिंग लिख देना इसका इसा कोई अलग से क्जांपल नहीं बनता है बस वारियेबल के नाम चेंज करके आप नए अग्जांपल बना सकते हो अब रूल तो फिफ्थ कल चार रूल डिसकस किये थे हमने अब रूल फिफ्थ की बात करते हैं बाई फिफ्थ रूल क्या है रूल तो क्या है चोटे-छोटे-छोटे-पॉइंट है अगर फिर मैंने जैसे कल बता आधा मैथ वाले टीचर से पुछो तो यह बहुत बातें बता रहा हो बहुत ही छोटे-छोटे-पॉइंट सबसे मीनिमम रिक्वारेमेंट है यह हूं मैथ के पॉइंट यसे तो बहुत चोटी चीज़ें है यह हम यह ठीका मारे लिए तो बहुत इंबोर्टन है लेकिन इसके बगार काम नहीं चलता फिजिक्स में तो रूल फिर्थ क्या है देखो माल आपको एकोंसे वाइजी के वाइज इकोल टू ईरेज तु पावर एक्स वाई द्रीजस आए प्स वाई और एकुछ तो भर्यबल है साइद मैंने कहीं पहले बताया आपको इस E के बारे में अगर कोई बच्चा नया है तो मैं दोबारा बता देता हूँ यह जो E है यह छोटा E ही अपने लिखना है और इस E का नाम है Exponential इस E का नाम क्या है Exponential यह एक सिंबल है जैसे आपका पाई एक सिंबल है वैसे E एक सिंबल है और E Exponential कहलाता है और इसकी वैल्यू जो वो अप्रोक्सिमेटली 2.718 होती है E की वैल्यू अब प्रोक्सिमेटली 2.718 अभी तो कि पहल यह देखलो कि E इसकी एक सिंबल है इसकी कुछ पावर दे रखी अपना तेया जिसे पाई एक सिंबल है अभी तो हमें इसकी जुरूर थे आप से बस बाकी डिटेल तो आगे टाइम टू टाइम आएंगी ही जैसे मैं आपको कई बार बता चीज अभी नहीं पता चलेगी बहुत सारी चीज़ें टाइम टू टाइम आगे पता चलेगी तो थोड़ा सा पेशन्स आपको रखना पड़ेगा क्योंकि यह दो साल का प्रो तो देखो जिसे y is equal to e की पावर एक्स इसने पर अब इसको डिफ्रेंसेट करो तो डी वाई बाई डी एक्स तो मैटा e की पावर एक्स का डिफ्रेंसेशन as it is e की पावर एक्स इसका ना कोई पावर में चेंज करना ना कुछ गटाना ना कुछ बढ़ाना कुछ नहीं करना e की पावर एक्स है तो इसका डिफ्रेंसेट as it is e की पावर एक्स आएगा ठीक तो अगर कहीं इस फॉर्म में वैल्यू दे रखी हो तो इसका डिफ्रेंसेट कोई पुछे तो यहों कहीं लिखते उठागा है कोई बच्छा पुछे पी इसके एक्जांपल दे दो एक्जां कर रहा हूं तो इकी पावर टी लिख दूँगा इस तरीके से एक्जांपल आप द्यान कर सकते हैं फिर बहुत रहा हूं कोई अलग से इसमें एक और बात याद रखनी है यह पावर एक्स है अगर देखो मैं जो रूद बता रहा हूं जिस कंडिशन से बता रहा हूं पहले कें कि एकर कर दिया तो उक्रड़ा बऄटर लुद्स होज Tomorrow Care अभी जो ब्ता रहा कुछ हूं इसमें पूछ और भगएरा मैं करूंगा मैं मैं यह सकेर बगएरा करूँगा सुक्ड़ तो चलो फीजिक्स में नहीं आते हैं बट मिटेपल में वन के लाबा कुछ कुछ भी आज़ेगा यहां वन के लाव कोई भी मल्टीपल होजेगा तो अंसर चेंज होजेगा क्या होजेगा वह मताऊंगा मैं आज के ही स्टैप में आजएगा वह डिटेल में अभी जैसे जिस फॉर्म में लिखा उसकी फॉर्म में यह अंसर है एकी पावर एक सका इसके बाद सब्सक्राइब वैसे तो चेले अमारे तो मैक्सिमम दो यूज होते हैं बताऊंगा तो तीसरा भी मैं लेकिन यूज मैक्सिम दो होते हैं चुछ च्छ टिक्नमेटिक रेशिव सबके डिफरेंस न आपको फिजीक्स में याद करने की जूरूत नहीं है मैठ पड़ों के तो पनेप शीखी जाओं जो नहीं पड़को नके जूरूत ही नहीं है हमें मेली दो चीजों के डिफरेंस न याद होने चीएं इस एकुल टू साइनेक्स यह वाई इस एकुल साइन एक्स मैं यहितरी करता हूं आपसे कि आपको यह पता होगा कि टीनोमेटिकल के पीछे जो फिर खेली रिक्यों के एंगल को ही रिप्रेजेंट करता है यह एक्स बोल दूँ मैं धिक्टा बोल दूँ या कुछ और बोल तो दिसद अलवेज रिप्रेजंट से एंगल तो यह मैंने लिखा वाइज उकल टो साइन एक्स यह कहेंगा differentiate करो जीसको तो dy by dx sin x का होता cos x sin x का difference in cos x होता यह x इसमें angle को represent करता है यह variable यूज किया गया है यह तो sin x का difference in cos x होगा अब कोई बच्छा सोचेगा इसका example क्या बनेगा तो example तो बैटा आप variable का नाम चेंज करके लिखे लो जो y is equal to sin theta लिखे दो तो variable theta हो गया तो आप dy by d theta लिखे दो dy by d theta तो dy by d theta तो cos theta लिखे देना इसका differentiation और कोई example बनाना चाहते हो तो और कोई variable का नाम चेंज कर लो y is equal to sin t लिखे लो तो dy by dt cos t हो जेगा भाई तो इस तरीके से इसको याद कर सकते हो sin का differentiation साइन का difference क्या बोले मैंने कोस होगा यह यह याद रखना है कि साइन का difference कोस होगा जब पिछे एक्स हो चाटिटा हो चाटी हो वरियेबल कोई भी हो तो difference in of sign is a course यह यह याद रखना है उसके बाद है रूज कि सेवंथ सेवंथ रूज कि सेवंथ रूज कि कि मान लोग को सेक्स दे दिया जाए वाई इस इकल टो को सेक्स अरे कार्थी के जो पढ़ा रहा हो पहले उसके सुन देने बेटा इसका तरह ध्यान क्लास में है नहीं जो पढ़ा रहा उसमें देखना कुपतन के पुछ लग रहा है अब पुछ रहा है तो डी वाई डी एक्स तो कोस एक्स का डिफरेंसेशन कोस एक्स का डिफरेंसेशन minus sin x होता है cos x का differentiation minus sin x होगा तो sin का differentiation cos था cos का minus sin है यह point याद अखने पड़ेंगे यह plus minus की गलती common mistake है थोड़ा stress नहीं देओगे तो भूल जाओगे और practice से याद होगी तो sin का differentiation cos था cos का minus sin है जैसे y is equal to cos theta तो dy by d theta minus sin theta y is equal to cos t मालो variable t ले लूँ मैं तो dy by dt dy by dt बोलो क्या लिखूं minus sin t इस तरीके से cos का difference है minus sin, sin का cos sin का थो plus cos था और cos का minus sin है यह point जान खना है आप लोगोने भाई ठीक तो यह था rule 7th rule 7th लगा लो, point 7th लगा लो आसे sequence में कोई चक्कर नहीं की rule याद करो पहले यह लिखना है इसको rule 7th लो यह लो ऐसको बोलो ऐसा कुछ नहीं है मैं तो जिस sequence में मुझे ध्याना में लिखता जा रहा हूं नहीं को rule 1, 2, 3 ऐसे बोल रहा हूं तो यह मत रटना की rule 7th यह था rule 6th यह था बोलो किसको बाद में बोलो push trigonometry में 6 tiers होजे है च्छां को traificả सोजेगे में ए दो use यह भी याद रहा है वैसे मैं तीसरह भी इता रहा हूं उसका यूज होता तो है एक आज जग़ है बत इस27 रहा आपके यह जुदय रहे हैं का कोस का मैनस साइन रूल एट्ट लिख देता हूं इसको रूल एट्थ जैसे वाइज इक्वल टू टेंजेंट एक्स वाइज इकल टू टेंजेंट एक्स दी याई बाई दी एक्स टेंजेंट का डिफ्रेंशेसं सीकेंट स्केंर एक्स इसका इसमक लेना हो तो हाई इबाई बाई ऑई दीटर चेंट स्केंट स्केंर थेटर को वाई एकोल टुू टेंजएंटि तो डिवाई बाई डिटी सीकेंड के तोर पड़े परह अब चाटा सोचेका पाफ सब्मेंचेंच में होते हैं इसलिए भी याद है तो तीन टी रेशो याद कर लो आपकी फिजिक्स में यूज नहीं होती है तो इसलिए उनको आपको उनके चक्र में पढ़ना नहीं है बच्चे के दिमाग में आ सकता जी बुक में दो लिखा क्या था मैंने पहले पिका था बुक में दो बहुत सारी चीज़ें लिख देगा हो लेकिन आपने वो पढ़नी है चो देटे चिजिम इसे मोड़ी होती है तो तीन इतंप कर लो आघर ण कोश कोश का माइनस साइन टेंजेंट सिह ए याद रहेँ देंगे लितीचेज़ विरी डिए तोमेन रहूं अब तेहिए अब जैसे में काला में टिफ्रेंसेशन बहुत इंपोर्टेंट चीज़ है फिसीक्स में जैसे मैंने का कि समय कें तुझे क्या पता कि x वर्येबल नहीं है इस नौट वर्येबल इसमय बोल रहां कि X is not variable तरना के वर भाई हमने यह को आधर मनने वो constant आजएगा आरियन बूचे रहे जो देखो मेरी बात को एक बार समझो आप लोग आपको दिमाग में confusion पता किया है आप मेरी बात को फोलो नहीं कर रहे इसलिए confusion है आपका दिमाग मुझे नहीं है किस तरह की चीज आएगी क्या कैसे चीज बता नहीं है उसके उपर concentrate करो को तो फाइदा ज्यादा होगा वर्ना तो दिमाग में आएंगे लेकिन एक बार यह सोच लो कि सर जो बता रहे हैं पहले उस सिक्वेंस को फोलो कर लूँ मैं तो साइद मेरे को जल्दी चीजे असान त तो उस तरीकर से एक बार सुनों क्योंकि यह मैं अभी सीजें आपको क्स्प्यूंद नहीं कर सकता जो जिस इस तरीके से मैं बता रहा हूं वह चीजें तुम्हें फोलो कर लेनी हैं उससे काम तुम्हारा असान होगा अपने बढ़ाना हो तो तुम दस फूख फोलो कर लेना तो अगर अगर मेरा मक्सद यह रहेगा कि आपको कहीं दिख्यों कि उप्डाना सारी साल मुझे ना तो अग बीस जार बड़क पढ़ा लिएंगा मने चिंता ना करो कि अबस पेशेंस रखो थोड़ा सा और तुम देखते जाओ कि हाँ जी के शिका को फिजिकल एज्यूकस बढा देंगे चिंता करो इतनதी आसान तरीचे से यह लगाएगे भीखेल है और फिजिक्स में खासकर निमेरिकल्स तो इस तरह बढ़ा दें स्ट्रोंग तुम तुम बिस करते रहे ना जो साइनमेंट देऊंग ऐसे मैं यह कर रहा था कि जैसे डिफ्रेंसेशन में करवान लग रहे हैं आप लोगों को मैंने कल भी बता था यह मैंत का एक पॉर्शन है इसका नाम है कैलकुलस का एक पार्ट है डिफ्रेंसेशन और एक पार्ट है इंटिग्रेशन तो मैंने अभी आपको आठ रूल लिखवाए हैं डिफ्रेंसेशन के आठ रूल आठ पॉइंट बोलो मैं तो देखो रूल तो कहना पड़ता है थोड़ा सा अभी बच्चे पड़ेगा अजारों बार एक द्रशारों यूज करना पड़ेगा तो उसमें दित्री जीच कै कि मैं में आप लोगों के 221 अग शापा अभी तक लिखा दिया मैं डिफ्रेंसेश कि अगर मैं जो फिजिक्स में 100 टाइम्स डिफरेंस यूज करना पड़ गया तो बैटा 97 से 98 परसेंट यह आठ रूल यूज होंगे यह जो आठ रूल मैंने बताएं यह उस्वंगे नाइनिटी से नाइन्टी आठ परसेंट में दो थीन जगह और रूल यूज होंगे जो अब मैं बताउंगा इसके बाद आठ पॉइंट याद होगे इसके बाद भी मैं चैरपांच और पॉइंट और बताऊंगा आपको बी लेकिन मैक्सिमम यूज इन आठ पॉइंट का अगर यह आपको आते हैं ना आठ पॉइंट तो फिजिक्स में जहां पर डिफ्रेंशन आओगा तुम करता हो कि मुझे मैं गारंटी देता हूं तुम्हें अगर तुम्हें यह आठ पॉइंट है तो इसलिए मैंने का ना भी वि इससे उमीद करूँगा कि आठ पॉइंट आपको आते हैं इसके बाद जो एक्स्टा है वो क्या है वो मैं डिसकेस करते हूं गारूल नहीं लिखवार। मैं एक्जाम्पल समझाउंगा आपको उस एक दिर होजएगी बी क्या है इसके अलावा और क्या है इस में दो-तीन पर्संट के लिए जैसे एक तो मैं पहले इनी को मिला के नहीं एक एक एजाम्पल सा बना रहा हूं पहले तो उस इजाम्पल को देख लो जो अभी तक 8 स्केर प्लस टैन कि चिए अभी तक तो मैंने जो एक्जाम्पल यह थे उसमें राइट सैड़ में एक ही ट्रम ले रहा था उसको डिफिरेंवेट करो इसको डिफरेंसित करो एसान जो अभी तक रूमपधय वो लगा दो और एक determined पैसे लिए-णैज दो पावर का रूल लगजेगा तो पावर आगे आगी X की पावर में से एक माइनस कर दो X की पावर में से एक माइनस कर दो 4 माइनस 1 तल स्काय था मैंने ये रूल पावर आगे लियाओ पावर में से एक माइनस कर दो ऐसे next ट्रम पर रूल लगा दो नेक्स्ट पर क्या करूं पावर आगे ले आऊं पावर में इसे एक माइनस कर दूं फिर एक स्केर है इसकी वी पावर वाला रूल लगा दूं और यह अकेला कॉंस्टेंट है आपको बताया थे मैंने कि अगर अक्यला कॉंस्टेंट होगा तो इसका डिफरेंसेशन जीरो होगा तो इसका डिफरेंसेशन जीरो लिखतो इसका डिफरेंसेशन है जीरो तो हमारा अंसर क्या बना डी वाई वाई डी एक्स इस फॉर एक्स क्यूब प्लस 6x² प्लस 2x यह अंसर आ गया तो आपने रूल लगा दिया बच्चों ने अंसर दे रखे मेरे से पहले बिल्कुल मेरे से पहले अंसर निखावा है इसका मतलब कलीर आप लोगों को यह बते हैं बिल्कुल सही बिल्कुल सही अंसर हर्ष, मलिक कारती के निव सबका अंसर सही है तो मतलब कहने का मेरा यह है इस एक्जामपल लेने के पीछे कि जुरूरी नहीं है कि एक ही ट्रम हो कई सारी ट्रम हो सकती है राइट साइड में कोई पलस में, कोई माइनस में, कोई उपर, कोई नीचे कोई साइन की कोई कोश की कुछ भी उसक है हमें तो बेसिक जो आठ पॉइंट वो यादा रेक पर लगा दांगे अंसर आजएगा जती नियाद हो बिल्कुल सभी बेटा तो यह आपका अंसर इस त्रीके से निकाला जा सकता है मैं तींचे एक्जामपल लूँगा भी जिस्ट आपको इसलिए चीजें लिखते रहो आपके अंसर निकालने की अबटो नेची और एक चेंज करता हूं कि जरूरी नहीं है अमें योटी ले लेता हूं कुछ अगली बार और एजमपल लूँगा तो वेरियेबल भी चेंज हो सकते हैं उसके को आपको निए नहीं होना है ज प्लस एट अब यह कहता है इसको डिफरेंसेट करो तो बेटा अपकी बार मैंने वेरियेबल वाई और टी ले लिए तो डी वाई बाई डी टी उमीद करता हूं अब मैं डायक्टिवी लिखूंगा तो आप समझ जाओगे जैसे इसका डिफरेंस से लिखूंगा तो टेंट इसका माइनस टेंटर उसका जीरो तो अंसर आएगा टेंटि माइनस अं उमीद करता हूं आपको पता है यह से लिखा है पावर का रूल जो लगा प對 प्रव टू माइनस वंपांच यंगर यह पावर आगे ला पावर मैंस कर दो हैसे मांइन andra ही माय ब्रव्फ ले याथ यह तीकिपावर कितनी है हश्च वण तो पावर अगे लिया tests वण वन मायनस बावर यहां टीकिपावर अगे लिया पावर मैंसE Galile गए एक इसका देपैसे जीरो तो यह पावर ओगी जीरो यह वेली ओजगी वन टेन बच गया तो माइनस तैन तो यह अंसर आ गया था यहां सब लेकिन सबने लिख रख्या अंसर रितिक हर्ष और अनन्य खुशी सबने लिख रख्या बिलकों सही ओके ओके तो मेरा यह एक्जांपल सा मेरा परपस देने का था भाई यह का कि वरियेबल चेंज होजे तो भी कोई प्रोलम नहीं है उसे अपने गवराना नहीं है रूल कंवनें कूर्टी अब कि वरियें वने ऐसे ले बिल्कुल सभी बिलकुल सभी वच्चे भी बता रहे हैं भाई बहुत इंट्रेस्ट ले रहे हैं तो सिक्स्टी स्क्यर मैनस प्लस 2D मैनस ट्वन्ट एक उसको डिफ्रेंसीड करो एसको भाई तो डिस 20 डिती डिस 2DT क्या द तो अंसराय ट्वेल्टी प्लस टू यह डिफ्रेंसेशन आ गया बिल्कुल बच्छों लिख रख्या भई यह भी हर्ष ने कार्थी के अमन रेड़ इंग तेश रूती सक्षम बिल्कुल सही वहरी गोड भई रितिक पलक सबके अंसर सही है तान्या हां हां खुशी इन सबके बिल्कुल सही तो यह मैं उमीद करता हूं कि आपको डिफ्रेंसेशन के रूल याद है तो यह रूल आपने इसी तरीके से अप्लाई करने हैं और आपने अंसर निकाल देने हैं तो यह साथ डिफ्रेंसेशन बेसिक भाई आपका उन्हीं पॉइंट से रिलेटेड़ है जो इसका डिफ्रेंसेशन का यूज करते हैं क्यों पढ़ रहें इसको एक एक जाम्पल उसका लिए बाद में मैं अभी तो नहीं बाद में अभी तो याद करवा देंगा आप लोगों को मानसवी का भी अनसर ठीक था मनसवी मिस्ट्रा का भी करन का भी ठीक था एक बहुत छुनों मैं थ्युल्ट से अगला पॉइंट बताने से पहले एकशम्पल लेता हूं कि मुझे बताओ इसका तुन मताओ जल्दी बोलवाई कोन कोन बैठ से देख लूंए कबर में बदाओ इसका वाइज उकल्ट एक्स का डिफिने शेशन कि यूराज अंसरने दिराज क्या बात है कि यूराज अंसर ने राज है एट है बहुत बहुत अधोर इक की बाई है बिल्कों सोँ बहुत तो यह इसका अंसर आगा वाई जीकल टू एक्स का एट आगया ठीक अब मुझे इसको यूज करना है इसलिए मैं आपको करवा इस तरह का याद रखना है कि इसका मैं यूज करूंगा हाँ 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 अब देखो अब इसका बताओ मुझे वाई इकल टू साइन एक्स का वाई इसका डिवाई पर डिए जल्दी बोलो भाई मैं इसी इन दोनों का क्या होगा इसली कि बुख रम आप से वाई इसली सल दिल्दी के बिल्द पॉक्त होगा चल्दी-विया बहुत सरे नाम निकल बहुत सब्सक्राइब अब सुनो मेरी बात को अब मेरी बात को सुनो अब मेरी बात को सुनो मैं क्यों मैं इसे एक्जामपल लिए यह सब को बता दी था मैंने पहले बता रहे तो दोबारा पूछ लिए अब लेकिन देखो यूराज दोबारा अंसर दे रहा है वाई देखो अब देखो यह साईनेक्स अब सुनना तो लाड़ा अब जो मैं काम की अब मेरी स्क्रीन रुकी होई है लास्त मेनी बच्चों के नाम है कि अब देखो कि मैंने बुद्ध का इस अकेला एक्स था यहां कि लाइक्स अश्डा को सस्ट मैं कल भी बतारा है जिस फॉर्म में आपको बतारा हूं उसी फॉर्म में ध्यान करो कोई चीज चेंज होगी तो एंसरे दो वो क्या चीज ओगी दबताना चाहcen मैं अगर अकेला साइन अग्स होता तो डिफेंस जैना को सउक्स अकेला साइन होता तो टिफिरेंसरीन अग्या को सेक्स लेकिन अगर माल लो हो हुआ साइन है población एक्स के साथ कोई मैं माझे टेक्निकली तो साइन एक्स थाया तो को दिख्स हो डेगन अगर माय जो 66 ऑसांज 3-2001 फ फोरीक्स हो इस तरे किसे कोई कभाल दिवा जी जैसे में एक्जेंहें तुह इसक मैं साइट एस साइन एट एक्स है। अब बताओ इसका difference जिन क्या होगा अब इसका difference मुझे करना है अब अकिला एक्स नहीं है 8x आ गया तो रूल change हो जोगा रूल change होगा क्या change होगा क्या बड़ी चीज नहीं है कोई बहुत बड़ी चीज नहीं बिल्कुल आसान है ड गई ड laugh d x अ और भाई देखो पहले तो साइन दिख़ा पने साइन दिखा नों कोस तो कर दो सीदा निए ऑनाowa टकरे दो उस तरह तो सोच नहीं नहीं इसमें तो कोई प्रोब्लम नहीं यहां तक तो बट यह अंसर नहीं है पूरा नहीं हो भाई बस इतना बतादें भी साइन कोस तो होगा डिफरेंसेशन में साइन 8x का कोस 8x होगा लेकिन इसमें एक पॉइंट और है वो पॉइंट जहां देखना है जोर देऊंगा मैं द्यान अब क्या करोगे साइन का तो कोस कर लिया लेकिन अब यह जो 8x है ना इसका जो डिफरेंसेशन होगा इस 8x का जो भी डिफरेंसेशन होगा उससे इसके साथ मल्टिपलाई करोगे 8x के अकेला 8x के वल्ट अकेला 8x होच्चो अपने दिबाग में उस 8x का जो भी डिफरेंसेशन होगा वो यहां मल्टिपलाई करोगे तो 8x का क्या आए था 8 आया था तो मल्टिपलाईड बाए 8 तो dy by dx इसका अंसर क्या बढ़ गया 8 kos 8x 8 kos 8x यह यह यस में अंसर लिख रहा था तो यह इसका इसका अंसर बनागा साइन का कोस तो आएगा यह आएगा इसमें दो सोचना ही नहीं यह तो कोई बात थे हैं यह भी इसमें कुछ हो चोगा बस एक पॉइंच यह जो में नया पॉइंट बतारा वह जहान कर लो म किसी जिए वैल्यू है उसके अकेले उसके डिफरेंसेशन से मल्टिप्लाई करना है तो यहां 8x था तो 8x का डिफरेंस अभी करवाया था मैंने आपसे वह एक्जम्पल मैंने जान वुज़ के लिए था कि आपको याद रहे तो 8x का 8 आगा तो 8 से मल्टिप्लाई कर दिया अ कोईस टैन एकस मल्टिप्लाई यदност न इस सब् amountsara और का से अ हEMA इसान है कोई मुश्कल नहीं हां जी ओर देखो साइन अलो मालो अंड़र एक्स वाइज इकल टुसांडर एक्स डी कोज प्रीपलद ऐंड़र तो प्रिटा अंड़र कॉस अंड़र एक्सौद मैं उमीद कर दो है याद रहेज करें साने असाने को मुश्किल नहीं बट यह याद रखना यह काम आएगा देखो 97-98 परसेंट तो पहले आठ रूल अगर वह आपको आठ आपते हैं तो ज्यादा तो काम चल गया लेकिन जो अच्छे कोश्यं से ना जो लावल के कोश्यं उन्हें यह भी यूज ओंगे इस तरह की चीजें भी तो यह याद रखनी है यह नहीं को छोड़ना कि कम यूज ओंगे बहुत अच्छे जो कुश्यन ने को च्छोटे पॉइंट को भी याद रखना और एग्जांपल लेता हूं और याइन क्रिकरी जा चौंस्टन तो रहरी तो इसको डिफरेंस्येट करों जी तो द डी राइ,' kello कॉस קी एक्स इंटू के तो अंसरा के पोस कि एकस तो अंसरा के को चैकक्स असान है तो crec एकिक ओने कंसुझाब सब्सक्राइए तो अंसर आ गया के को से के एक तो यह के आगे अपका और ने लेक्जांपल वाइज इकंड़े रहे हुँ नहीं जानर रहा हुआ यह इकंड़ टू साइन ओमेगा टी तो इस वाइद गरती नहीं नहीं रिख रक्या है तो ऊप कुछी सिंगला में भी लिकर ग्या है हां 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 मिल्कुल मानेश्वी इसमें singles can वर्फ एक यौइक वाय कांस्टन ऐसे सब्सक्राइबू को साइन के लिए बच्जाम्पलतने साइन के लिए ती में लिए हरसा आफ लिखादी मैं सब्सक्राइब के साइन के लिए तो पर से बसी यूंँञेचे सब्सक्राइब लिए तो में को समय यह साइन लिए आपने चाहरेक koşates 7x y is equal to cos 7x यह करना differentiate करो इसको तो dy by dx minus sin 7x into 7 देखो cos का minus 7 तो बढ़ेगा cos का minus sin बढ़ेगा तो minus sin 7x into 7 तो minus 7 sin 7x तो लिए बेटा पावर का रूल नहीं पिटा है अंकेते पावर का रूल होता मैं बताता आप लोगों को बताता दिऊंगा लेकिन उसका काम नहीं है पड़े physics में ना इसलिए मैं बता रहा हूँ जैसे मैं बता रहा हूँ उस्तरे सोचो आप एक बार जो मैं करवा रहा हूँ एक बार वो सोचो सारी कनिफुशन खतम कर दूंगा मैं चिंता ना करो एसे वाइज इकोल टू कोस मा लिजे 15x होता वाइज इकोल टू कोस 15x यह कहता जिए डिफरेसेट करो इसको डी पर डी निकालो एक बार मेरे को देख लो मैं सब करवा जोंग पर चिंता ना करो अंकित माइनस साइन 15x इंटो 15 तो माइनस 15 साइन 15x मिल्कुल सभी बच्चे साथ साथ कर रहे हैं कोई दिक्केत नहीं मान रही है यह वाइज इकोल टू कोश ओमेगा टी वाइज इक़ल टू कोस मेगा टी इसमें टी वारियेबल है ओमेगा इसमें लिखो डी बेद्पाइब टी माइनस स civ ओमेगा- nicer माइनस ओमेगा- माईनस सीन ओमेगा-र इक टीकर है कि मैं मानलो कodies तरह आज तक कर दो अभी पावर की मत तोस्व की सब्शक की आएगी ओती तो फिजिक्स आपको अभी मैं बात में बता दूँब अभढ़ का यह कर लिए क्रिआना रूप्यरती करने से मालों आप ट्राइब list प्लता तुम तुम त्यक्राइब करना y is equal to sin ax plus b इसका अंसर बताओ sin ax plus b where a and b are constants where a and b are constants तो y is equal to sin ax plus b a और b constant है इसको differentiate करके बताओ क्या answer ना चीए इसका क्या answer ना चीए जल्दी बोलो भाई, try करो a और b इसमें constants है sin ax plus b इसका differentiation बताना आप लोगों मेरे को क्या ना चीए इसका differentiation d y by dx निकालना आप लोगों को d y by dx sin ax plus b कर दिया बच्चों ने, कारती के ने कर दिया बई, बिल्कुल सही answer कारती के का, ने कारती के देहान से देख, एक चोटी सी कलती कर गया, टेक्निंग के बाद नीव का ठीक है, नीव का ठीक है, नीव का ठीक है, कि अधर से दो बार कोश क्यों ना दिया बटे, अधर साइन का differentiation भाई राज, साइन का तो करना था, साइन का ही differentiation है, ये वच्छा को ने, यस यस ने कर दिया है, मुश्कान देख तो बार आएक बार, कार्ति के फिर दो बार कोश लगा दिया बटे तुम्हें, कोश तो एक की बार आएगा, ना इसमें, किसका किसका ही हो, यहां, नहीं, नहीं, गलती करके भाई, निर्विका का ठीक है, और इफ्रेंसेशन से मुल्टीप्लाई करना था, शुरूती का ठीक है, हो है। रक्सिता का ठीक है, हम, नहीं, नहीं, अब ठीक है, तानियागा ठीक है, कर थीख भी ठीक है, पहले आया था, आया था किसका था? किसका था? यस का भी ठीक हो गाथा मेरे का था dealing मैं करता हूं मैं करता हूं भCause our ठ्राइस करे कोस तो लिखे दो एक्स प्लसी कुछ बच्चे सबीं brought तो थे इसकेस न से मल्टिप्लाइड इसके। डिफरनिटियेशन से मल्टिप्लाईड तो एक SCOTT प्लस भी इसका डिफरेंस न क्या होगा इसका डिफरेंस न ए ओगा एकस का ओगा जीरो एकस का ओगा एकस प्लस भी अब देखो आपका अंसर मिलाओ माइनस नहीं आएगा आपको इन दिक्कतों में दोरा दूसरा ले ले तो में पले लेता हूं वाइज इकोल टूसाइन 4x plus 3 मैं यह लेता हूं y is equal to sign 4x plus 3 यह कहता इसको डिफरेंसेट करो कि आम प्रेक्टिस में कमें नहीं जोड़ा नहीं चिंता ना करो तुम यह पक्का याद हो जिगा ना नुको कि यहां जी इव तो जब आगे बढ़ लो जब आगे बढ़ो चिंता ना करी हो प्रेक्टिस कोई बात नहीं कोई बात नहीं तो साइन 4x plus 3 तो इसका डिफरेंसेट कोस 4x plus 3 और इसका डिफरेंसेट 3 का तो 0 4x का 4 तो मल्टी प्लाड़ भाए 4 तो अंसरा 4 कोई प्शोर कोई 4x plus 3 फॉर कोई फॉर एक्स प्लस 3 बिल्कुल सही बिल्कुल सही बच्चों ने लिख रख्या है और एक्जम्ब लेता हुँ बाई मैं इसको रटवा दें आचनता ना करो तुम याद कर लो प्रेक्टिसे याद कर लो उम्हें कोई कोस का डिफरेंसेट कर तो बहुत मैस्ट साइन से 9 एक्स प्लस टू एंटू 9 माइनस और एक्स प्लस टू एंटू 9 बिल्कुल चैह तो अंसर क्या है माइनस का नाइन साइन नाइन एक्स प्लस टू तो उमीद करता हूँ कि अब आपको ये इस रूल में कोई दिक्कत नहीं आएगी हर्ष मानस्वी प्रियांसु नीव अंसर लिख आरियन पानिया पलक बिल्कुल सही खुशी अंसर लिख रखे आप लोगों ने शुरूती जितेस जतेन यादव लतिक बंसर बिल्कुल आएगा अब याद रहेगा नहीं याद तोबार चूंगा ना करो पीजिनता ना करो इसको तुम्हार्ज सकता इन्टिक्राइशन को तो यह इतनी तो इसलिए स्की जुम्हारी तो मेरी है क्योंकि अगर यह नहीं आता हो तो मैं फिजिक्स समझा नहीं पाऊंगा तुम्हें याद करवा देओं आदित्या पुनिया मानिस भी मिष्रा बिल्कुल सही मुष्कान बिल्कुल सही आप दोगों सर्व आप महर खाए लिए नहीं बई बिल्कुल निगाऊज़ अचान और कोशपर किवल्च साइन और कोश्पर नहीं यह इए की पावर पर भी लगएगा अब देख लो इए की पावर का जैसे हो गई फिजिक्स जासा असांद सब्जेक्त नी तो यज इकल टो इकी पावर एक्स इसका डिफ्रेंस में पावर एक्स पता था लेकिन मैंने साथ साथ उसमें यह पता रहा कि यहाँ अकेला एक्स हो तो इसके अधर में कुछ ना हो फिर चेंज तो अब वो चेंज क्या होगा मैं बताना हूं सेम तरीका यही जो आपने साइन कोश पर लगाया जैसे सेम मेथर कोई फरके नहीं वाइज इकल टू एकी पावर मालो थ्री एक्स है मलिक तरह ठीक था मेरा भी ठीक था सर कई वरना बच्चे ज्यादा है तो तो निकल जाता किसी का नाम और मेरो मुंभी चस्में चड़ रहे हैं पर तो यह करा है वाइज इकल टू इकी पावर थी एक्स इसको डिफरेंसेट करो तो ट वयवर दिएक्स तो ट वयब्वादिक एक्स इसका अंसर यहां तक तो यह हो गई हो यहांं तक तो कुछ जगत यह बच्चों ने तो इसके डिफरेंसेसिंसे मल्टिपलाई पावर पावर देखलो पावर क्या थो प्रक्रण की फ़र्क्राइब 3x यह अंसर आ गया और देख लो और एक्जाम्पल ले लो y is equal to e की पावर माइनस 2x माइनस ले लेता हूं अब की बार कोई फर्क है नहीं माइनस प्लस तक यह फर्क पड़ा है dy by dx e की पावर माइनस 2x तो यह गयो यह पावर माइनस 2x यह गयो फिर इस पावर का डिफरेसेशन की तरा बढ़ा है का माइनस 2 तो मल्टिप्लाइड बाइनस 2 तो अंसर आया माइनस 2 e की पावर माइनस 2x नई चीज नहीं पिल्कुल वही हो गयो जो अपने साइन कोस्प पर लगाया वही अपने e की पावर में लगादो और एक्जम्पल लेता हूं e की पावर का ही मान लो y is equal to e की पावर 7x plus 2 y is equal to e की पावर 7x plus 2 अरे समझ तो आ रहा होगा एसे तो नहीं कि मैं लिखता दर रहा है तो डी वाई बाई वाई धी एकस्ते पावर 7x प्लस 2 यहों का यहोँ मल्टिप्लाइट भाई पावर का दिफरेंशेशन पावर का इकट्या एगा उपकी पार सैमने का सेमने कुकाझ जी रोतो अंसरा सैमन इगी पावर 7x सब्सथा थू कंई पूशे रहे था समस्ता रहा होगा हां कि आ रहा है ठीक है अक्व है ओक है औक करें जोश Coffee में लिगती जाओ उर्द ऑ तो मैं समझजे नहीं आ रहा हूं हाना बिलकुल बिलकुल तानिया ओकेrea ओके नीव रचित शारा आर एन मुसकान रेंड गरीमा थीक ह यह जुरूरी नहीं कि तो मैं लगे रहा हूं जो समय लोगो मैं मान दो कि तुम्हें आरा समझ में इशा शुरूती और राशी गरीमा इमान्शुचहल मलिक जितेश इशा ठीक है ओके निर्विका पर्तीक स्वामिल तो यह रूल आ गया और में एक्जांपल दे तो एक तुम बताना एक चोड़ा का एक्जांपल ले रहा हूं इसका अंसर तुम बताना इसका अंसर तुम बताना भाई जल्दी इक पावर माइनस एक्स का डिफनसेशन है जल्दी मेरे पस टाइम कम है अगली क्लाश ठाट हो नहीं फिर तुमारी नीव का ठीक है तानिया का ठीक है बिलकुल नीव तानिया करीमा कारती के जतिन इनका ठीक है जितेश का भी ठीक है यस का ठीक है खुसी दुबार्द एक रक्ister का ठीक मलेक पलस मैथ्जी का ठीक है रच्ति का ठीक है अहां-पलक पलक का ठीक है राशी का भी ठीक है इशाद इशाद फिखाच नंदन नहीं पुनित खुराणा बिलकुल सही है यश्वी लतिका बंशल नंदनी अंकित लोहान बिल्कुल सही है चलो मैं कर देता हूँ देखो बटा देखो देखो एक बार तो यह तो यह का यह हूँ e की पावर माइनस x तो यह का यह हूँ इसमें तो कुछ चेंज है नहीं करना फिर पावर का डिफरेंसेशन केवल पावर का Central प्रिष्टिब नियुक्तिकें इक利 ц Ricky comparing the ऑस него एक का और मांकिर सब्स–माइस हो एक ये उन्स अंसर Subscribe also किज एक वी ए अब लोगों को ये रूली या तो ली अनसर बोलो भाई कि चलो अजनीब करें seems एक ये रूलary सब्सक्राब आप अब भी डिफ्रेंसेशन फिर केशन फिर का लिए पूरा नहीं हुआ है, कुछ 2-3 पॉइंट ओर है डिफ्रेंसेशन के, आरियन तरह ठीक था है? हाँ, जरूर होगा पेटे, आरियन तो कल फिर हम इस difference को अगे बढ़ाएंगे फिर उसके बाद साथ साथ कल ही integration भी start होगा कल ही integration मी start होगा कल दो तीन पॉइंट और बताने मुझे differentiation के फिर differentiation के कारण आपको physics में दिक्कत नहीं आएगी कल के बाद कल मैं आध पहले आध गंटे में डिफरेंसेशन करवाऊंगा उसके बाद इंटिग्रेशन करवाऊंगा और फिर डिफरेंसेशन तो कल आपका पूरा हो जाएगा